सब्सक्राइब करें शहर कटिंग एंड इस्टिचिंग को और किलिक करें बेल आइकन पर हेलो फ्रेंड्स यह मैंने तीन इंच की मौरी ले ली दोनों सैड़ा में एक एक लहर मना लेनी अब आपको डेड़ इंच पर मार्किंग करना होगा पूरी मौरी इसी तरीके से आपको उपर की साइड में कर देना है डेड़ इंच पर मार्किंग अब एक निसान को दूसरे निसान के और मिला लेना है तिरच्छा ठीके फ्रेंड्स इंच टेप की हल्प पर बिल्कुल तिरच्छा मिला लेना होगा और इन निसानों पर लगाते हैं अब हम सिलाई तो यह देख तो सभी जगाओं पर इसी तरीके से फिलोवर बना लेना होगा बैस आपको नीचे की साइड में बनाना होगा ये फिलोवर फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आपको मेरे ये मुहरी डिजाइन पसंद आए तो लाइक करें शियर करें आप भी जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही इजी तरीके से बनकर ये डिजाइन तयार हो जाता है और मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना आपको ये डिजाइन कैसे लगा तो फ्रेंड्स अब हम एक और पत्ति को बना लेते हैं तो हमारा ये फिलोव कंपलीट हो चुके हैं अब जो ये खाली जगाह यहाँ पर हम पत्ति का अरबाते पत्ति आपको ज्यादर बढ़ी नहीं बनानी है नहीं जhybil बनन के बाद तो तो ये रटी बन चूकी है दो पत्तिय पितारप ये देखे फ्रेंस इस तरीजी में अहाँ सब ये हमारी हमृतिया सब्वेट हो चुकि है अब जो ये खाली जगाए बीच में यहां पर इस तरीके से गुलाई कर देंगे उन्हें गुलाई ओपर लगाएंगे लहर थीक फ्रेंट्स और यहां पर फिलो वर के भी बीच में जो खाली जग़ा है वहां पर भी हम गोलाई दे देंगे तो देखि इस तरीके से लहर आएंगी हमारी ये देखी फ्रेंट्स दोनों साइड़ा में इसी तरीके से लहर बना लेंगे बहुत ही सुन्दर लगेंगी हमारी अमौरी डिजाइन बनने के बाद लहरों से और भी ज़्यादा खूबसूरत लगती है मोहरी तो फ्रेंड्स यह देखिए कितने इजी तरीके से बनकर तयार हो चुकी है मेरी पूरी मोहरी फ्रेंड्स आपको यह डिजाइन पसंदाए तो लाइक करें